जो फिल्में कल रिलीज हो चुकी है, क्या वो शैतान मूवी को किस तरीके से टक्कर सच में दे पा रही है भी या नहीं, इसकी यहाँ पे डिटेल चर्चा करने की यहाँ पे आ, बहुत से लोग मुझे पूछ रहे हैं कि भाई आप उनका भी कलेक्शन दो। एक देखो, एक बात, बस्तर ऑलरेडी डिजास्टर हो चुकी है और योद्धा ऑलरेडी फ्लॉप हो चुकी है। ये दो फिल्मों के कलेक्शन में इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि उनके अब शोज़ भी कम हो चुके हैं और उनका कलेक्शन अब आना नामुमकिन है। ओके, अब यहाँ पे एक आर्टिकल के अनुसार वीर सावरकर जो बनी है वो 20 करोड़ में बनी है। हाँ, और मडगांव जो एक्सप्रेस है, madgaon express बोलो या madgaon express बोलो उसको, उसका भी budget 20 करोड़ बोला जा रहा है। दोनों ने 1 से 2 करोड़ का बिजनेस किया है डे वन को, दोनों ने 1 से 2 करोड़ का। अर्ली एस्टिमेट्स तो यही बताते हैं। अगर आपको कट टू कट चाहिए कि भाई आ, क्या किया है बिजनेस, तो मैं आपको पूरा दे देता हूँ, जस्ट मिनट, कि मतलब डे वन कितना हुआ था उसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो मैं थोड़ा सा आ, डिटेल। swatantryaveersavarkar ने पहले दिन कमाया है इस फिल्म ने, अर्ली एस्टिमेट्स रफ डाटा तो ये बता रहा है कि सवा करोड़ का बिजनेस किया है, 1.25 करोड़। और अगर kunalkemmu जिस फिल्म का डायरेक्टर है उस madgaon express ने किया है डे वन 1.5 करोड़ का बिजनेस, ऐसा बोला जा रहा है। रफ डाटा तो यही बोल रहा है। तो देखो दोनों को लगभग इक्वल के आसपास स्टार्ट मिला। इनफैक्ट swatantryaveersavarkar को तो madgaon express से भी कम स्क्रीन्स मिले हैं, फिर भी उसका परफॉर्मेंस अच्छा है। अब देखो एक आर्टिकल के अनुसार पिंक विला ने तो भाई इसका सिर्फ 1.5 करोड़ budget बोला है swatantryaveersavarkar का। मैं अभी भी बता दूं, अब जाके पिंक विला सर्च करो, उनको कोई पैसा वैसा नहीं दिया है भाई, कि वो कोई पागल नहीं है जो ऐसा इतना कम budget बोलेंगे, पर उन्होंने बोला है भाई। तो अगर ये इन लोगों ने कुछ ये दिया नहीं होगा, जस्ट मिनट, पर मुझे जो लगता है ना वो 20 करोड़ सही लगता है मुझे। पर देख लो, swatantryaveersavarkar pink villa के साइट पे जाओ कहीं पे भी, आपको budget 1.5 करोड़ एस्टिमेटेड देखने को मिलेगा विदाउट प्रमोशन। हाँ, 1.5 करोड़ ही budget लिखा है और Official लिखा है। और madgaon express का उन लोगों ने कुछ 40 करोड़ के आसपास budget लिखा है। Okay, according to reports from Pinkvilla, swatantryaveersavarkar has been created estimated budget of approximately 1.5 crore. और लेकिन यहाँ पे कुछ यार मोस्ट ऑफ द आर्टिकल्स के अनुसार 1.5 करोड़ ही budget है। अब आपको जो समझना है समझो भाई, अगर 1.5 करोड़ budget है तो पहले ही दिन ही अपने budget को क्रॉस तो नहीं किया है, दूसरे दिन कर लेगी, it will be hit at box office.
ओके, तो पर कुछ जगह पे जो 20 करोड़, कुछ जगह पे नहीं यार, एक ही जगह पे 20 करोड़ लिखा है, मोस्ट ऑफ द जगह पे 1.5 करोड़ budget लिखा है, तो मैं क्या ही बोलूँ। और वो जो madgaon express का budget है 40 करोड़ बोला है, क्योंकि मुझे उस पर बिलीव भी है, क्योंकि भाई वो फरहान अख्तर की फिल्म है, फरहान अख्तर इतनी भी छोटी फिल्में नहीं बनाता है कि फिल्म 20 करोड़ में बन जाए। तो ये आप लोगों पर है, मैं उसी अकॉर्डिंग जाऊंगा जो मेरे पास ट्रस्टवर्दी रिपोर्ट है वही। तो 1.5 करोड़ के budget में बनी हुई फिल्म ने अगर पहले दिन 1.25 करोड़ का बिजनेस, बिजनेस किया है तो ठीक है। और बाकी आप लोगों को जो समझना समझो, मैं मेरी, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बोल रहा हूँ, मुझे कोई आर्ग्यूमेंट करना नहीं। आप 100 करोड़ भी बोल दो सावरकर जी का budget तो भी मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं, मेरी जो रिपोर्ट्स रहते हैं वो ट्रस्ट वर्दी है। पिंक विला वाला जो रिपोर्ट है मैंने वो क्रॉस चेक भी किया है, इट इज़ Official रिपोर्ट, जिन्होंने ऑफिशियली ये कंफर्म किया है। सो 1.5 करोड़ की मूवी अगर 1.25 करोड़ डे वन पे कमा रही है तो दूसरे दिन ये अपना budget क्रॉस कर रही है। It will be a hit at box office. बहुत तगड़ा वर्ड ऑफ माउथ मिला इस फिल्म को। अब madgaon express के बारे में बात करते हैं। देखो भाई, मूवी का budget 20 करोड़ है और डे वन 1.5 करोड़ है, तो थोड़ा टेंशन वाली बात है। पर मूवी का budget अगर 40 से 50 करोड़ जो एक्सेल एंटरटेनमेंट की तरफ से बहुत से लोग क्लेम कर रहे हैं, पिंक विला भी और बाकी के साइट्स भी, वो तो 40-50 करोड़ budget बोल रहे हैं और 1.5 करोड़ डे वन कलेक्शन है, then it is not good collection. थोड़ा प्रैक्टिकल बात करनी पड़ेगी। और बात करते भाई यहाँ पे 3.5 से 4 करोड़ डे सिक्सटीन आने का चांस है, सॉरी या शैतान का, यानी कि 123 करोड़ पे ये जा रही है। अब हम आते हैं डे 2 पे, तो swatantryaveer savarkar जो फिल्म है वो शायद और 1.5 करोड़ का बिजनेस करके 2 दिन में पौने तीन से लेके 3 करोड़ का नेट कलेक्शन करेगी, अपने budget को ये क्रॉस कर लेगी। It will be hit at box office on its second day. Madgaon express के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये मूवी क्योंकि इसके अच्छे खासे भी, इसके भी रिव्यूज अच्छे आए, तो ये 2 से 2.5 करोड़ का बिजनेस मैं फिर भी इसको पकड़ के जा रहा हूँ। ये मूवी 3.5 से 4 करोड़ 2 दिन में करेगी। और शैतान को मैंने बता दिया कि ये 4 करोड़ कर सकती है आज, इसका मतलब 123 करोड़ का नेट कलेक्शन हो जाएगा। It is already a super hit, शैतान की तो बात ही नहीं है, वो तो ऑलरेडी सुपर हिट है।